हाई दोस्तों गूड इवनिंग आज हमारा नेक्स्ट कोपिक है इस्ट्री ओप कंप्यूटर इन वर्ड कंप्यूटर का इतियाज 200 के अंदर जितने भी आविस्कार हुए है तो आज हम उनके बारे में पढ़ रहे हैं सर्व पर्थम गण्णा यंतर इसका विस्कार वादा अबिकस जो इसका नम है अबिकस जो चीन के दुवारा इसका विस्कार किया गया था 1846 में ठीक है और इस अ पूरा नाम क्या है अबेंडेंट बीड्स एडिशन कैलकुलेशन यूटुलिटी सिस्टम ठीक है और इसके दुवारा जो आविस्कार किया था उसका नाम क्या है लीकाई चैन दुवारा इसका आविस्कार किया गया था किसका अबिकस का जो सर्वर्थम गण्णा यंतर है और जो अब्विकस है उसको जापान में सारुबान की नाम से जाना जाता है किस नाम से सारुबान की नाम से नेपेर बोन्स का विषकार किस ने किया था जोन नेपेर बोन्स ने 1617 में ठीक है और ये कहां से थे इसको लेंड देश है ना वहां से जो एक गनितग्या था यह जो इसका विस्कार किया था ठेक है और इसका विस्कार विलियम ओटरड ने किया था और यह कहां से है जर्मनी से जर्मनी देश से है और 1620 मेई इसका विसकार किया था किसका स्लाइड रूर्स का नेक्स्ट है पास के लिए ने इसकार किस ने किया था बिलेज पास कर ले है और कब किया था 1642 में और ये कहां से थे फ्रांस से थे और ये भी एक गनित्ते के थे ठीक है और यांतरिक कैलकुलेटर क्वोन सा calculator यह अंतरिक calculator 1671 में किसने किया था इसका अविसकार विलियम वोन की दोबारे इसका अश्कार किया गया था और यह कहां से हैं यह जर्मिनी देश से ठीक है और मार्क फस्ट जो मार्क फस्ट है इसका अविसकार हावर्ड एकिन और ग्राश हापर दो बंदे थे Harvard, Akin और Grass इन दोनों ने मिलकर Mark Post का अविस्कार किया था और जो पंसकार है ठीक है इसका अविस्कार किस नहीं किया था पंसकार का अविस्कार किया था जो USA, Amerika की Harman Horowitz है न उन्होंने इसका अविस्कार किया था और पंसकार से जो डेटा पढ़ने का विचार सरवपथम किसने दिया था ये दिया था चार्ल्स बेवेजने और पंच काड का परियोग सरवपथम किसने किया था जो सब मेरी ने किया था जो जो सब मेरी ना उसने किया था किसका पंच का परियोग मतलब पंच काड क्या है ये मानक पंच काड ना मानक पंच काड मानक पंच काड ये लगबग 7.37 चोड़ा है 7.37 ठीक है और 3.25 इंच ये क्या है लंबा है पंच काड 3.25 इंच ये लंबा है ठीक है और जो इसकी मोटा ही है इसकी 0.01 इंच ये मोटा है ठीक है और इसके अंदर है 80 करेक्टर लिखे जाते है 80 अक्सर इसके अंदर लिखे जा सकते है और पंच काड में जो छिदर होते हैं पंच काड के अंदर जो छिदर होते हैं उनको 1 से डिनोट किया जाता है यानि परदर्शित किया जाता है ठीक है और जहां चछिदर नहीं होती पंस काट में उसको 0 से denote किया जाता है तो किसको पंस काट को तो सभी दोस्तों का धन्यवाद नेक्स्ट पार्ट अगले वीडियो में डेलेगा इसका ये फस्ट पार्ट भी पूरा नहीं हुआ है ठीक है तो एक